बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार एक बार फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ शुक्रवार को चुनावी मंच पर देखे गए हैं। दोनों नेता मुंगेर सीट से चुनाव लड़ रहे जेडीयू के ललन सिंह के लिए प्रचार करने पहुँचे थे। हालाँकि शुक्रवार को ही अररिया में हुई pm modi की सभा में नीतीश कुमार मौजूद नहीं रहे। अररिया से बीजेपी उम्मीदवार प्रदीप सिंह मैदान में हैं। कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने सोशल मीडिया एक्स पर लिखा है कि क्या नीतीश कुमार एक बार फिर पलटी मारने की तैयारी कर रहे हैं या प्रधानमंत्री खुद को बिहार की जातिगत गणना से दूर रख रहे हैं। दरअसल नीतीश कुमार को लेकर ऐसी चर्चा बिहार में प्रधानमंत्री मोदी की नवादा रैली के बाद शुरू हुई। सात अप्रैल को नवादा में मोदी और नीतीश एक साथ चुनावी मंच पर देखे गए थे, लेकिन नवादा के बाद बिहार में नरेंद्र मोदी की कुछ सभाओं में नीतीश कुमार मौजूद नहीं थे। उसके बाद से ही नीतीश कुमार के बीजेपी के साथ समीकरण पर कई तरह के सवाल किए जा रहे हैं। बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री और RJD नेता तेजस्वी यादव ने कहा, हमारे लिए नीतीश जी का पूरा सम्मान है, जो आगे भी रहेगा। मुझे तो सूचना मिली है कि बीजेपी के लोगों ने ही नीतीश कुमार को मना किया है कि प्रधानमंत्री के साथ मंच पर न बैठें। हालाँकि इस मुद्दे पर कहा यह भी जा रहा है कि खुद प्रधानमंत्री मोदी ने एनडीए के सभी नेताओं को अलग-अलग चुनाव प्रचार करने को कहा है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को विपक्षी एकता का जनक भी माना जाता है। इसी महीने नवादा में चुनाव प्रचार के दौरान नीतीश कुमार ने पीएम की मौजूदगी में अपने भाषण में कई बार गलतियाँ की थीं। नीतीश ने यहां तक कह दिया था कि लोग वोट देकर प्रधानमंत्री मोदी को 4000 लोकसभा सीटें देंगे। अपने भाषण के बाद नीतीश कुमार प्रधानमंत्री मोदी के पांव पकड़ते भी नजर आए थे। बिहार के सियासी गलियारों में यह तस्वीर चर्चा का एक विषय बन गई, जिसे बिहार में विपक्ष ने नीतीश के सम्मान के साथ भी जोड़ा था। इसके बाद 16 अप्रैल को प्रधानमंत्री मोदी की गया और पूर्णिया में हुई चुनावी सभाओं में नीतीश कुमार मौजूद नहीं थे, जबकि आमतौर पर अपनी या अपने गठबंधन की सरकार वाले राज्य में प्रधानमंत्री की सभा में मुख्यमंत्री मौजूद होते हैं। यहीं से नीतीश कुमार की एनडीए में स्थिति को लेकर चर्चा होने लगी।